सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूँ आप सभी के अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों, आज इस क्लास के माध्यम से भूगोल का संपूर्ण ज्ञान आपको दिया जा रहा है, यानी कि संपूर्ण ज्ञान समाहित किया गया है इस एकमात्र क्लास में। तो साथियों, यहाँ पर अगर बात करेंगे भूगोल के 100 क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखेंगे और इन 100 क्वेश्चन को अगर आप लोग देख लेते हैं तो परीक्षा में आने वाला हर एक भूगोल का प्रश्न आप लोग कर पाएँगे। चलिए तो साथियों, क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 100 तक आप सभी लोग इस क्लास को देखेंगे, क्लास को सपोर्ट करेंगे, क्लास को लाइक करेंगे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करेंगे। तो अगर बात करें साथियों, प्रश्न आपके सामने वन लाइनर प्रकार के होंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि संपूर्ण भारत का अधिकांशीय विस्तार की अगर बात करें तो कितना है? 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 उत्तरी अक्षांश है। उसके बाद देखिए, संपूर्ण भारत का अगर देशांतरीय विस्तार आपसे पूछ ले कितना है तो 68 डिग्री 7 मिनट 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि भारत के अगर क्षेत्रफल की बात करते हैं तो भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है तो भारत 7वें नंबर पर है। और जनसंख्या के मामले में अगर पूछा जाए तो पहले नंबर पर है, लेकिन यहाँ पर आपको पहला कर लेना है साथियों, ठीक है, थोड़ा एडिट कर लेना है, एडिट नहीं हो पाया। चलिए उसके बाद देखिए कि भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व का कितना प्रतिशत है तो 2.42 प्रतिशत है, ये बात आपको ध्यान रखना है। भारत की जनसंख्या संपूर्ण विश्व की कितने प्रतिशत जनसंख्या है तो 17.5 प्रतिशत जनसंख्या है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए साथियों कि भारत का उत्तर से दक्षिण में विस्तार कितना है, अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा रहा है। चलिए तो यहाँ पर साथियों अगर बात करते हैं भारत का उत्तर से दक्षिण में विस्तार कितना है तो बत्तीस हजार सॉरी बत्तीस सौ पंद्रह किलोमीटर है, आपको ध्यान रखना है। भारत का पूर्व से पश्चिम में विस्तार की अगर बात करें तो 2933 किलोमीटर आपको ध्यान रखना है। साथियों वो क्वेश्चन है जो एग्जामिनर के माइंड में घूमते रहते हैं, यानी कि जैसे ही भूगोल का नाम आता है तो उसके माइंड में ये प्रश्न घूमने लगते हैं और वो इन प्रश्नों को रख देता है। उन सभी क्वेश्चन को यहाँ पर कवर किया गया है। भारत के मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई कितनी है तो 6100 किलोमीटर है या 6100 किलोमीटर है। भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है 15200 किलोमीटर है। संपूर्ण भारत के तटीय भाग की लंबाई कितनी है तो 7516 किलोमीटर है। भारत में लंबाई में भारत सबसे अधिक सीमा किस देश के साथ शेयर करता है तो साथियों भारत की सबसे ज्यादा सीमा जो है वो बांग्लादेश के साथ लगी हुई है। भारत की सीमा कितने देशों को स्पर्श करती है साथियों तो 7 देश ऐसे हैं जो भारत की सीमा को स्पर्श करते हैं या भारत की सीमा उन देशों को स्पर्श करती है। वो देश कौन-कौन से हैं तो बांग्लादेश है, चीन है, भूटान है, नेपाल है, पाकिस्तान है, म्यांमार है और अफगानिस्तान है। अच्छा, बांग्लादेश की सीमा भारत के कितने राज्यों को स्पर्श करती है? यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है कि बताइए इनमें से कौन सा ऐसा वो राज्य है जिसकी सीमा बांग्लादेश से नहीं साझा करती है, नहीं लगती है। तो साथियों 5 राज्य ऐसे हैं जो बांग्लादेश की सीमा भारत के राज्य से गुजरती या कह सकते हैं टच करती है? तो असम है, मेघालय है, मिजोरम है, त्रिपुरा है और पश्चिम बंगाल है। उसके बाद देखिए कि नेपाल की सीमा भारत के कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो नेपाल की सीमा भारत के पाँच राज्यों के स्पर्श करती है। उनके नाम आपसे पूछे जा सकते हैं कि इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जो नेपाल से अपनी सीमा साझा करता है। तो उत्तर प्रदेश है, बिहार है, उत्तराखंड है, पश्चिम बंगाल है और सिक्किम है। उसके बाद देखिए भूटान की सीमा भारत के किन राज्यों के स्पर्श करती है? तो सिक्किम को, अरुणाचल प्रदेश को, पश्चिम बंगाल को और असम को। चलिए उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत की जलीय सीमा कितने देशों से स्पर्श है? तो जलीय सीमा की अगर बात करते हैं साथियों तो सात देश आ जाएँगे, मालदीव आ जाएगा, पाकिस्तान आ जाएगा, श्रीलंका आ जाएगा, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया आ जाएगा। उसके बाद देखिए भारत कितने देशों के जल तथा स्थल सीमा दोनों को स्पर्श करता है। अगर बात करें भारत में ऐसे कितने, यानी कि भारत के ऐसे कितने देश हैं जो कि जल के रूप में भी साथियों और स्थल के रूप में भी दोनों देशों को, या सॉरी दोनों देशों को नहीं बल्कि मतलब जल की भी सीमा साझा करता है जलीय रूप से और स्थल के रूप में भी सीमा साझा करता है। बांग्लादेश है, म्यांमार है और पाकिस्तान है। तो भारत के कितने देश साथियों, तीन देश जल और स्थल सीमा दोनों से स्पर्श करती है। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिए कि भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो इंदिरा पॉइंट कह लो या पिग्मेलियन पॉइंट कह लो साथियों, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए भारत का सबसे उत्तरी बिंदु की अगर बात करें तो इंदिरा कॉल है और भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु की बात करें तो सरक्रीक है। ये कहां कहां पर स्थित है? जैसे कि इंदिरा कॉल की बात करें तो जम्मू कश्मीर हो जाएगा, सरक्रीक की बात करें तो गुजरात कह सकते हैं। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है? तो वालांगू कहलाया जाता है। भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु साथियों क्या कहलाया जाता है? कन्याकुमारी कह सकते हैं। भारत और चीन की सीमा रेखा का क्या नाम है? तो भारत और चीन की सीमा के बीच साथियों जो रेखा है उसको मैकमोहन रेखा कहा जाता है। भारत और पाकिस्तान की सीमा रेखा क्या कह सकते हैं? रेडक्लिफ रेखा कह सकते हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की सीमा रेखा साथियों क्या है? तो डुरंड रेखा है। और पाक जलडमरू मध्य किन दो देशों के अलग करता है, किन दो देशों को अलग करता है? तो भारत और श्रीलंका को अलग करता है। पृथ्वी के चुंबकीय विषुवत रेखा कहां से गुजरती है? तो त्रिवेंद्रम से गुजरती है। भारतीय उपमहाद्वीपीय देश कौन कौन से हैं? तो भारत है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है और भूटान है और उसके अलावा नेपाल है। मन्नार की खाड़ी किन दो देशों के बीच है? तो भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। उसके अलावा देखिए कि भारत के किस राज्य की तटीय रेखा सबसे लंबी है? तो गुजरात की तटीय रेखा सबसे लंबी है और कितनी लंबाई है? तो सोलह किलोमीटर है। साथियों, आप सभी लोगों से यहाँ पर रिक्वेस्ट करता हूं कि एक बार क्लास को लाइक ना किया हो तो एक बार क्लास को लाइक कर देंगे, अगर क्लास को शेयर नहीं किया हो तो क्लास को एक बार शेयर कर देंगे। चलिए, और एक प्यारा सा कमेंट तो जरूर कर देंगे। कमेंट सेक्शन आपके प्यार का इंतजार कर रहा है, जिसको मैं डेली साथियों पढ़ता हूं। भारत के कितने राज्य तटरेखा वाले राज्य हैं? तो भारत के कितने राज्य तटरेखा वाले राज्य हैं? तो नौ राज्य हैं। महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश, गुजरात है। ठीक है, तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन सा है, यानी कि एक ऐसे राज्य से बारे में आपसे पूछा जा रहा है जो तीन तरफ से बांग्लादेश देश से घिरा है, एक ऐसे राज्य के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, तो वो राज्य कौन सा है साथियों? त्रिपुरा वो राज्य है, ये तीनों तरफ से घिरा हुआ है, किस देश से? तो बांग्लादेश से। चलिए अब उसके बाद देख लेंगे साथियों अगले नंबर का प्रश्न है कि कौन सी नदी असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच सीमा बनाती है? तो संकोश नदी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। शिपकीला दर्रा, रोहतांग दर्रा तथा बारालाचा दर्रा किस राज्य में है? तो हिमाचल प्रदेश में है। नाथुला दर्रा तथा जयलपला दर्रा साथियों किस राज्य में है? तो सिक्किम में है। और तुजू दर्रा किस राज्य में है? तो मणिपुर में है, ये आपको ध्यान रखना है। यांगयाप दर्रा, बोमडीला दर्रा तथा दिफू दर्रा ये किस राज्य में है? तो ये भी अरुणाचल प्रदेश में है। और लिपुलेख दर्रा, माना दर्रा या तथा नीति दर्रा ये किस राज्य में है? तो उत्तराखंड में है। भारत के सबसे ऊंचे दर्रे की बात करें तो काराकोरम दर्रा भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है, ये आपको ध्यान रखना है। लेह को कश्मीर घाटी से कौन सा दर्रा जोड़ता है साथियों? तो जोजिला दर्रा जोड़ता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन सा दर्रा श्रीनगर से गिलगित को जोड़ता है साथियों? तो बुर्जी दर्रा श्रीनगर को गिलगित से जोड़ता है। जम्मू से श्रीनगर को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो बनिहाल दर्रा जोड़ता है। शिमला से तिब्बत को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? तो शिपकिला दर्रा है, ये आपको ध्यान रखने कि शिपकिला दर्रा ही शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। भूमि वैज्ञानिकों के अनुसार हिमालय के स्थान पर पहले कौन से समुद्र थे साथियों? तो टिथिस नामक समुद्र थे, ये आपको ध्यान रखना है। भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है साथियों? तो गॉडविन ऑस्टिन है, ये बात आपको ध्यान रखना है। पूछा जाए इसकी ऊंचाई कितनी है? तो छियासी सौ ग्यारह मीटर इसकी ऊंचाई है, ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखिए कि शिवालिक एवं लघु हिमालय के बीच कौन सी घाटी है? तो काठमांडू घाटी है, ये आपको ध्यान रखना है। मैकाल दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो मैकाल दर्रे की अगर बात करते हैं साथियों कहां पर है? तो छत्तीसगढ़ में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। और मालवा का पठार कहां पर है? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में है। मैकाल पहाड़ी का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो अमरकंटक है। नर्मदा नदी, सोन नदी तथा महानदी का उद्गम स्थल कहां पर है साथियों? तो अमरकंटक में है, ये बात आपको ध्यान रखना है। किस पठार को भारत का रूर कहा जाता है साथियों? तो छोटा नागपुर पठार को किस नाम से जाना जाता है? भारत का रूर भी कहा जाता है। चलिए उसके बाद देखिए कि सतपुड़ा की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? कई बार आपसे प्रश्न पूछा जा चुका है, तो मध्य प्रदेश में स्थित है। सतपुड़ा की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो धूपगढ़ी है, ये आपको ध्यान रखना है। ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहां पर स्थित है? तो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी में। पश्चिमी घाट को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो सह्याद्री कहा जाता है। उत्तरी सह्याद्री का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो कालसूबाई है। दक्षिणी सह्याद्री का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो कुद्रेमुख है। उसके बाद देखिए कि महाबलेश्वर चोटी का उच्चतम बिंदु कौन सा है? तो विल्सन पॉइंट है, विल्सन पॉइंट यह महाबलेश्वर चोटी का उच्चतम बिंदु है। दक्कन का पठार किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र में है।
सावित्री, वेन्ना, गायत्री, कोयना तथा कृष्णा नदी का उद्गम कहाँ पर से होता है? तो महाबलेश्वर से इन सभी नदियों का उद्गम होता है। कोई भी एक नदी आपसे उठाकर पूछी जा सकती है कि बताइए इस नदी का उद्गम कहाँ से होता है, तो महाबलेश्वर से होता है। उसके बाद देखिए कि थालघाट दर्रा किन शहरों के बीच स्थित है? तो मुंबई और नासिक के बीच स्थित है। भोरघाट दर्रा किन दो स्थानों को जोड़ता है? तो मुंबई और पुणे को जोड़ता है। कोयम्बटूर तथा कोचीन को जोड़ने वाला दर्रा साथियों कौन सा है? तो पालघाट दर्रा है। अच्छा, नीलगिरी की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? ये भी कई बार प्रश्न आ चुका है। तो साथियों ये कहां पर स्थित है? तो तमिलनाडु में स्थित है। और धारवाड़ का पठार कहां पर स्थित है? तो कर्नाटक में स्थित है। चलिए अब उसके बाद देखते हैं कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी की अगर बात करें, यानी कि अन्नामुड़ी की बात करें, तो 21 पहाड़ी पर स्थित है, अन्नामलाई पहाड़ी पर स्थित है। आप लोग ध्यान रखेंगे। आंध्र प्रदेश और ओडिशा के तटीय भाग में कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो महेंद्रगिरी की पहाड़ी साथियों आंध्र प्रदेश और ओडिशा के तटीय भाग में स्थित है। कन्याकुमारी से कृष्णा डेल्टा तक का तट कौन सा तट कहलाया जाता है? तो कोरोमंडल तट कहलाया जाता है। पारादीप बंदरगाह किस राज्य में है? तो ओडिशा में है। तूतीकोरिन तथा एन्नौर बंदरगाह किस राज्य में है? तो तमिलनाडु में है। और हल्दिया बंदरगाह ये किस राज्य में है? तो पश्चिम बंगाल में साथियों कौन सा बंदरगाह है? तो हल्दिया बंदरगाह है। ये बात आप सभी लोगों को याद रखना है। चलिए साथियों अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि गुजरात से गोवा तक का तटीय क्षेत्र इसको क्या कह सकते हैं? तो कोंकण तट कहते हैं। गोवा से कर्नाटक तक का तटीय क्षेत्र क्या कहलाया जाता है? तो केंद्रा का तट कहते हैं। गुजरात से गोवा तक का तटीय क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो कोंकण तट कहते हैं। बात आपको ध्यान रखना था। यहाँ पर अभी ये साथियों क्वेश्चन रिपीट हो गया है, ठीक। गुजरात से गोवा तक का तटीय क्षेत्र कोंकण तट कहलाया जाता है। गोवा से गोवा, गुजरात से गोवा तक की बात करें तो कोंकण तट, लेकिन गोवा से कर्नाटक तक का तटीय क्षेत्र साथियों केनरा तट कहलाया जाता है। यह बात आपको ध्यान रखना है। ये परीक्षा वाले प्रश्न है, आपसे पूछे जाते हैं, इसलिए इन सभी क्वेश्चन को आपको घोल कर पी जाना है। भूगोल आपकी तगड़ी हो जाएगी, ये समझ लीजिए। कर्नाटक से कन्याकुमारी तक का तटीय क्षेत्र क्या कहलाया जाता है? तो मालाबार तट कहते हैं। मोरमुगांव बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? आपसे पूछा जा रहा है, तो साथियों गोवा में स्थित है। न्हावा शेवा बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो न्हावा शेवा बंदरगाह साथियों महाराष्ट्र में स्थित है। ये आप सभी लोगों को यहां पर याद रखना है। चलिए उसके बाद देखिए कि मालदीव तथा मिनिकाय के मध्य कितना डिग्री चैनल गुजरता है? तो 8 डिग्री चैनल साथियों। लक्षद्वीप तथा मिनिकाय के बीच कितने डिग्री चैनल गुजरता है? तो 9 डिग्री चैनल। छोटा अंडमान तथा छोटा अंडमान निकोबार तथा इसके बीच यानी कि छोटा अंडमान और निकोबार के बीच कितने डिग्री चैनल गुजरता है? तो 10 डिग्री चैनल गुजरता है। सुमात्रा तथा निकोबार के मध्य कौन सा चैनल है? तो ग्रैंड चैनल है। दक्षिणी अंडमान तथा लघु अंडमान के बीच कौन सा पास है? तो कंडक पास है, डक्कन पास है, डनकन पास है। बात आपको ध्यान रखना है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सैडल पीक है। ये आप सभी लोगों को यहां पर याद रखना है।
उसके बाद देखिए साथियों, अगले नंबर के प्रश्न है कि पम्बन द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो मन्नार की खाड़ी में। बैरन द्वीप किस राज्य में स्थित है साथियों? तो किस राज्य कह लो या आपका केंद्र शासित प्रदेश कह लो तो अंडमान निकोबार में स्थित है। अलकनंदा नदी का उद्गम साथियों कहाँ पर स्थित है? तो संतोपश हिमानी पर स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में जो जानी जाती है वो किस नाम से जानी जाती है साथियों? तो उसको जमुना कहा जाता है। चलिए, गंगा नदी बांग्लादेश में किस नाम से जानी जाती है? तो पद्मा नाम से जानी जाती है। कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है? तो कौन कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती हैं? गंगा नदी गिरती है, गोदावरी, कावेरी, हुगली, बैगाई, कृष्णा, ब्रह्मपुत्र, महानदी। इन सभी नदियों के नाम आपको ध्यान रखने हैं और ये सभी के सभी नदियां साथियों बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती हैं। कौन सी नदी अरब सागर में जाकर गिरती है? तो सिंधु नदी साथियों अरब सागर में गिरती है। कौन सी नदी खंबात की खाड़ी में जाकर गिरती है? तो ताप्ती, नर्मदा, साबरमती और माही नदियां ये खंबात की खाड़ी में गिरती हैं, बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए क्षिप्रा नदी का उद्गम साथियों कहां से होता है? तो मध्य प्रदेश के बर्डी पहाड़ी से आपको ध्यान रखना है, क्षिप्रा नदी का उद्गम होता है। चलिए, गंडक नदी के शहर के समीप स्थित है साथियों। गंडक नदी जो है ये किस शहर के समीप गंगा नदी में मिल जाती है? तो पटना में जाकर साथियों गंगा में मिल जाती है, ये बात आपको ध्यान रखना है। आपसे परीक्षा में साथियों यहाँ पर ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चलिए, उसके बाद देखिए कि सिंधु नदी की अगर बात करें तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल है तो तिब्बत में सानोख्याबाद हिमनद साथियों जो है यह सिंधु नदी का उद्गम स्थल है। सतलज नदी की अगर बात करें तो इसका उद्गम स्थल क्या है? तो राकसताल है इसका उद्गम, ये बात आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए साथियों लास्ट टू क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर हैं कि सतलुज, चिनाब, रावी, व्यास तथा झेलम किसकी सहायक नदियां हैं? तो सिंधु नदी की अगर सहायक नदियों की जब हम बात करते हैं तो सतलुज नदी यह सिंधु नदी की सहायक नदी है, चिनाब नदी भी है, रावी नदी भी है, व्यास नदी भी है और झेलम नदी भी है। अगर पूछा जाए कि कुरल, बनास, बामनी, तिप, सिप्ता तथा पार्वती किसकी सहायक नदियां हैं? तो चंबल नदी की सहायक नदियां आपके सामने है। कुरल है, बनास है, बामनी है, सिप्ता है, पार्वती, ये सारी की सारी साथियों चंबल नदी के सहायक नदियां हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे। दो क्वेश्चन यहाँ पर हम और देख लेते हैं। एक, लिसार, सरयू, चौकिया तथा शर्मा किसकी सहायक नदियां हैं? तो शारदा नदी की सहायक नदियां हैं। यास, इंद्रावती तथा लीकू किसकी सहायक नदियां हैं? तो कोसी नदी की सहायक नदियां हैं। ये बात आप सभी लोगों को यहाँ पर याद रखना है। चलिए साथियों, तो ये आपके लिए यहाँ पर भारत के भूगोल के बारे में, भूगोल के बारे में साथियों कितने क्वेश्चन देखे, लगभग 102 क्वेश्चन यहाँ पर हम लोगों ने देखे। तो उम्मीद करता हूं साथियों क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो एक बार क्लास को लाइक करके क्लास को शेयर करेंगे। यहाँ पर साथियों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करेंगे। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।